Hello everyone, good morning all of you. How are you? Today I will teach you subject translation chapter 6. The name of chapter is singular and plural nouns. आज हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे सिंगुलर और प्लूरल नाउन्स के बारे में। सिंगुलर नाउन क्या होता है? जैसे जिस संज्ञा से हमें एक वस्तु, स्थान, प्राणी, जानवर या पक्षी का ज्ञान होता है वह एक वचन संज्ञा कहलाती है। जैसे काउ, बुक, ग्लास। काउ है तो एक गाय है, बुक एक किताब, ग्लास एक ग्लास। ओके, तो ये एक वचन संज्ञा है, सिंगुलर नाउन। अब हम देखेंगे प्लूरल नाउन्स। जिस संज्ञा से एक से अधिक व्यक्तियों, वस्तुओं, पशुओं या सॉरी एक व्यक्तियों, स्थानों, पशुओं या वस्तुओं आदि का बोध हो वो बहुवचन संज्ञा कहलाती है। जिस संज्ञा से एक से अधिक, काउच तो बहुत सारे गाय, बुक्स बहुत सारी किताबें, ग्लासेस बहुत से ग्लास। ओके, ये बहुवचन है, बहुवचन संज्ञा है। जैसे व्यक्तियों में रहेगा राम एंड श्याम, स्थान में बैरगनिया एंड सीतामढ़ी, पशु में रहेगा कैट एंड डॉग और वस्तु में पेन एंड बुक। तो ये प्लूरल नाउन्स है। ओके, अब हम जैसे यूकेजी में हम लोग क्या पढ़े थे, सिंगुलर का पढ़े थे वन, सिंगुलर मीन्स वन पढ़े थे, प्लूरल मीन्स मेनी पढ़े थे, पढ़े थे ना। अब देखिए वन से मेनी में चेंज करना है तो जैसे हम लोग बहुत सारे नाउन है जिसमें एस ऐड करके चेंज कर देते हैं, उसको मेनी में चेंज कर देते हैं। जैसे गर्ल तो हम लोग एस ऐड किए गर्ल्स हो गया, क्वीन तो एस ऐड किए क्वींस हो गया, क्वाइन, क्वाइन में एस ऐड किए क्वाइंस हो गया, काइट, काइट में एस ऐड किए हैं काइट्स हो गया है, चेयर एस ऐड किए चेयर्स। बहुत सारे ऐसे नाउन होते हैं जिसमें हम लोग एस ऐड करके प्लूरल बनाते हैं। ठीक है, अब हम लोग पढ़ेंगे कि जिस नाउन के लास्ट में सी एच आता है, एस एच आता है, डबल एस आता है, एस आता है, एक्स आता है, उसको मेनी बनाने के लिए हम उसमें ई एस ऐड करते हैं। ठीक है, जैसे देखिए class C L A double S, इस नाउन के लास्ट में क्या आया है? डबल एस आया है, तो हम लोग क्या ऐड करेंगे? ई एस। तो क्लास को मेनी बनाइए C L A double S E S, classes. Okay, अब नेक्स्ट देखिए बी यू एस बस, इस नाउन के लास्ट में क्या आया है? एस, तो हम इसको मेनी कैसे करेंगे? ई एस ऐड करके, B U S E S, buses. Okay, अब देखिए फॉक्स, एफ ओ एक्स, क्या आया है नाउन के लास्ट में? एक्स, तो क्या ऐड करेंगे? E S, F O X E S, foxes. Okay, अब देखिए नेक्स्ट देखेंगे box, B O X, last में क्या आया है? एक्स, तो क्या बनाएंगे? Boxes, B O X E S, boxes. Next देखिए bench, B E N C H, तो इस नाउन के लास्ट में क्या आया है? सी एच, तो हम लोग क्या ऐड करके मेनी करेंगे? ई एस। तो बनाइए B E N C H E S, benches. Okay, ऐसे आप लोगों को ये याद रखना है, जिस नाउन के लास्ट में सी एच आएगा, एस एच आएगा, डबल एस आएगा, एस आएगा, एक्स आएगा, उसमें हम लोग ई एस ऐड करके मेनी बनाएंगे, प्लूरल बनाएंगे। ओके, मेरे साथ रिपीट कीजिए, जिस नाउन के लास्ट में सी एच आएगा, एस एच आएगा, डबल एस आएगा, एस आएगा, एक्स आएगा, तो क्या ऐड करेंगे? E S. Okay, और नेक्स्ट रूल हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। ओके।